दोस्तो स्वागत है आप सभी का क्रिप्टो न्यूज में तो चलिए जानते हैं क्रिप्टो की आज की बड़ी खबरे दोस्तो डोनाल्ड ट्रम्प के एड्मिनिस्ट्रेशन के समय में एक टॉप बैंकिंग रेगुलेटर ने कहा कि बैंक्स को अपने क्लाइंट्स के लिए क्रिप्टो करेंसी का लीगली ट्रेड करना चाहिए वहीं क्रिप्टो करेंसी को लेकर ये भी कहा गया कि इससे बैंक के पास ट्रेड करने के लिए एसेट के रूप में डिजिटल करेंसी होगा Office of the Comptroller of the Currency के एक स्टाफ की ओर से ये बाते कही गई है हलागे उसका नाम अभी रिवील नहीं किया गया है दोस्तो क्रिप्ट न्यूज में चानते हैं अगली ख़बर दोस्तो स्क्वीड गेम के फैंस जल्द ही रियल लाइफ में भी इसको इंजॉय कर सकेंगे क्योंकि पूरे अमेरिका में कई इवेंट प्रोमोटर्स, बार्स और रेस्टूनेंट्स, स्क्वीड गेम्स इवेंट्स को होस्ट कर रहा है और इस गेम का पार्ट बनने के लिए लोगों को एक नॉमिनल प्राइस पे करना होगा चैलेंज हर जाने पर भी कोई पेनल्टीज नहीं देना पड़ेगा और जीतने वालों को प्राइस, गिफ्ट कार्ड्स दिये जाएंगे जानते हैं अब क्रिप्टो न्यूज में अगली खबर सेकेंड यूएस बिटकोईन फ्यूचर्स ETF के शुरुवात अच्छी नहीं दिखी वालकीरी बिटकोईन स्ट्राइजी ETF बीते दिन अपने 25 डॉलर के शुरुवाती प्राइस से 2.8% गिरा है प्रोशेयर्स बिटकोईन स्ट्राइजी ETF की मंगलवार को डेव्यू के बाद वैली केरी के लिए बार हाई था प्रोशेयर्स अब तक का सेकेंड बीजेस्ट लाँच एवर रहा जिसने केवल दो दिनों में ही फंट में एक बिलियन डॉलर से जादा का ऐसे जुडाया यह अनुमान लगाया जा रहा है कि इस फील्ड में जल्दी ही भीड हो सकती है क्योंकि पेंडिंग में चल रहा वैनेक का बिटकोईन स्ट्रेटजी एटीएफ जल्द ही अगले हफ़ते आ सकता है जिसका मैनेजमेंट फी 30 बेसिस पॉइंट्स प्रो शेयर्स और वैली केरी फंट से सस्ता है जब गेरी गेंसलर ने कहा था कि इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्शन दिया चाहेगा उसके बाद ही यू दोस्तों Reddit एक NFT प्लाटफॉर्म तयार कर रहा है यह शायद जल्द ही अपना NFT प्लाटफॉर्म लॉंज करें Reddit ने कहा कि एक नए एक्साइटिंग और रैपीडली ग्रोइंग टीम यानि की Reddit का एम अब इंटरनेट पर लार्जेस्ट क्रियेटर एकॉनमी विल्ड करना है क्रिक्टो के दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप जुड़े रहे हमसे